Hello everyone, again मैं आपके साथ हूँ with lecture number 15 and we will discuss difference between private and public IP addresses, right. बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है या फिर हम लोग जब एक बेसिक नेटवर्किंग की बात करते हैं तो हर एक यूजर के माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि Private आईपी और Public आईपी में मेनली डिफरेंसेस क्या होते हैं, कौन से कंडीशन में हमको Private आईपी को यूज करना है, कौन से कंडीशन में हमको Public आईपी को यूज करना है, राइट। तो देखो, कुछ डिफरेंसेस की मैं आपसे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस होते हैं उसकी मैं आपसे पहले बात कर लेता हूँ। Private आईपी का अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो हमारे पास सबसे पहले आपको याद रखना है कि विद इन your Private network, तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है used with local area network और Private नेटवर्क। यानी कि आप सीधा सा समझ लें कि कंपनी का अगर आपके पास ऑन प्रीमाइसेस एक डेटा सेंटर है लेट सपोज, और यहाँ पे आपके पास एन नंबर ऑफ कंप्यूटर्स आपने प्लेस करे हुए हैं, सर्वर्स आप जिनको बोल सकते हैं, तो ये आपका जो एक नेटवर्क जो होता है ना, इसको हम बोल रहे हैं local area network, on premises network, जिसको आप Private नेटवर्क भी बोलते हैं। तो Private आईपी का जो यूज हम लोग करते हैं ना with in the network communication, जिसको आप एक तरीके से इंट्रानेट कम्युनिकेशन भी आप बोल सकते हैं, विद इन योर डोमेन ऐसा भी आप बोल सकते हैं, राइट। बट Public आईपी का यूज केस की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो Public आईपी का जो यूज केस है फॉर पब्लिक नेटवर्क, और पब्लिक नेटवर्क को ही आप लोग बोलते हैं ऐसा कम्युनिकेशन जो ओवर द इंटरनेट आपका होता है। आगे चल के ज्यादातर सर्वर्स को जो हम लोग AWS cloud में प्रोविजन करने वाले हैं, या फिर आप समझ लें कि आपका कोई ऐसा एप्लीकेशन जिसको आप ओवर द इंटरनेट एक यूआरएल के थ्रू या फिर एक आईपी के थ्रू आप एक्सेस करते हैं, your application is hosted somewhere on remote site, remote location पर है, फिर आप उसको एक इंटरनेट के थ्रू किसी रिमोट लोकेशन से एक्सेस करते हैं, तो हम जनरली जो यूज करते हैं Public आईपी का, या फिर उसका एक पब्लिक एंड पॉइंट जिसको आप यूआरएल बोलते हैं उसके थ्रू हम एक्सेस करते हैं, राइट। और थोड़ा सा डेप्थ में मैं आपसे बात करता हूँ, ओवर द इंटरनेट आप जितने भी ब्राउजिंग या जितने भी इंटरनेट के वेबसाइट्स को आप एक्सेस करते हैं, हर एक वेबसाइट बैकएंड में एक आपके Public आईपी को यूज करता है, और वो Public आईपी जनरली हम लोग उसको मैनेज नहीं करते हैं, ठीक है। जनरली Public आईपीज जो हमारे होते हैं प्रोवाइडेड बाय आईएसपीज, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आप जिसको बोलते हैं। अब आईएसपी आपका हो सकता है एयरटेल हो, वोडाफोन हो, आइडिया हो, राइट, रिलायंस जियो हो, कोई भी आईएसपी आपका हो सकता है जो इंटरनेट या पब्लिक आईपीज में आपका डील करता है। और एक चीज आपको ध्यान रखना है, Private आईपी और पब्लिक आईपी का जब हम एलोकेशंस स्टार्ट करते हैं, पब्लिक आईपीज को कभी भी हम अपने सिस्टम पर इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए असाइन करके एलोकेट के एलोकेट करके हम नहीं चलते हैं। जनरली आईना ने ये स्टैंडर्ड हमें बता के दे रखा है, या एक यूजर जब भी अपने Private नेटवर्क को प्लान करता है तो हमारे पास चॉइस है, हम लोग as a valid IP class A, class B और क्लास सी। आपसे अगर पूछा जाए कि Private IP address का रेंज आप मेरे को बताओ जो क्लास ए, क्लास बी और क्लास सी में एप्लीकेबल होता है, तो आपको याद रखना है जब भी आप अपना एक Private नेटवर्क आप क्रिएट करते हैं और फिर बाद में आप अपने सर्वर्स को जब प्लेस करना स्टार्ट करते हैं और आपकी ऐसी कुछ रिक्वायरमेंट है कि आपको क्लास ए का या क्लास बी का या क्लास सी का Private IP address का रेंज आपको अपने नेटवर्क के लिए, अपने प्रोडक्शन सिस्टम्स के लिए आपको चाहिए, तो क्लास ए में जनरली आप जो नेटवर्क यूज कर सकते हैं द आईपी स्टार्टिंग फ्रॉम 10, इसके बीच में ही आपको अपना जो एक रेंज है IP एड्रेस का वो आपको यूज करना पड़ेगा। 10.0.0.0 से लेके 10.255.255.255, यानी कि मोस्ट ऑफ द टाइम आप अपने ऑन प्रीमाइसेस डेटा सेंटर्स के एक्चुअल आईपी को जो एनआईसी पे आपको जनरली मिलता है, लिनक्स में आप एक कमांड चलाते हैं if config, right, so you generally get the actual private IP of your system. Same order में आप अपने विंडोज में भी कमांड चलाते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं आईपी कॉन्फ़िग। तो ETH जीरो पे जो आपको आईपी मिलता है ना, that is your actual IP. और आपसे अगर इंटरव्यू में पूछा जाए कि हमारे ईथरनेट कार्ड को या लैन कार्ड को जो आईपी हमें डिस्प्ले होता है वो Private आईपी होता है या पब्लिक आईपी होता है, तो आपको आंसर करना है that is your private IP. Class B का अगर आपको Private आईपी का रेंज चाहिए that is one seventy two sixteen zero dot zero, one seventy two one thirty one two five five two five five. ये आपका रेंज रिजर्व है by default private IP addresses के लिए for class B. Class C की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो we have the range one ninety two dot one sixty eight zero dot zero, one ninety two one sixty eight two five five. और मिनिमम सबनेट मास्क आप क्या ले सकते हैं, मैक्सिमम तो आप अप टू 32 ले सकते हैं, जितने भी IP Addresses की आपको रिक्वायरमेंट है, इट डिपेंड्स, उसके अकॉर्डिंग ही आप अपने चेंजेस करोगे नेट मास्क में। लेकिन मिनिमम आपसे पूछा जाए कि क्लास बी में मेरे को एक Private IP address का पूल रिक्वायरमेंट है, तो मिनिमम CIDR block में क्या ले सकता हूं, तो you can take slash twelve, right. Same order में और मैं डिफरेंसेस की आपसे बात करता हूं। Not recognised over the internet, मतलब जो आपके सिस्टम का Private IP होता है उसको आप ओवर द इंटरनेट, जैसे ये आपका ऑन प्रीमाइसेस डेटा सेंटर है और ओवर द इंटरनेट आप किसी रिमोट लोकेशन से इस सिस्टम को लॉग इन करना चाहते हैं with the help of Private IP, तो वो आप नहीं कर सकते हैं। दूसरा मेन डिफरेंस। जबकि Public IP जो हमारे होते हैं रिकॉग्नाइज्ड ओवर द इंटरनेट, और ये होते ही आपके इंटरनेट कम्युनिकेशन के लिए हैं, यानी कि आपके सिस्टम का एक वर्चुअल आईपी है जिसको मैं Public IP यहाँ पे बोल रहा हूँ। Private is your actual IP, but Public IP हमारा जो होता है just to access your systems over the internet. कोई एप्लीकेशन आपका है, कोई मॉनिटरिंग टूल आपका है, वेब सर्वर आपका है, आपके वेबसाइट को ओवर द इंटरनेट एक्सेस कराना है आपको, so you will be required the public IP in that case. Generally आपके पब्लिक जो Private IPs आपके होते हैं can be manage by the administrator. जो इस डेटा सेंटर का ऑनर है, एडमिन्स हैं, वो लोग अपने Private IPs को मैनेज कर सकते हैं। They can decide कि मेरे को क्लास ए का एड्रेस चाहिए या क्लास बी का एड्रेस चाहिए या क्लास सी का एड्रेस चाहिए। विद इन दिस रेंज आप जो एड्रेस रेंज आप यूज करना चाहते हैं अपने Private नेटवर्क में आप कर सकते हैं। लेकिन आपसे क्या बोल रहा है कि Public IP जनरली मैनेज किए जाते हैं सर्विस प्रोवाइडर के द्वारा या फिर आईना के द्वारा, इंटरनेट असाइन नंबर अथॉरिटी। अब सर्विस प्रोवाइडर कोई भी हो सकता है। आप घरों में जब इंटरनेट लगाते हैं ना, जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन आप लेते हैं, वहां पे भी आपको एक Public IP, आपका जो राउटर होता है उस एंड पॉइंट पे आपको जो भी सर्विस प्रोवाइडर है वो कॉन्फ़िगर करके आपको दे के जाता है। अब डिपेंड्स करता है कि आपने एयरटेल से as a service provider service ले रखा है या आइडिया से, Vodafone etcetera, right. This can be any public cloud provider also. Amazon itself एक आईएसपी का काम करता है, एजोर माइक्रोसॉफ्ट वाले खुद में एक आईएसपी की तरह काम करते हैं। Same for the Google and other public cloud providers also, they have the dedicate public IPs pool. तो आपको जब भी एक Public IP की डिमांड होती है for your application, for your server, तो जो भी पब्लिक क्लाउड प्रोवाइडर है अपने Public IP के पूल से आपको एक आईपी रिलीज करके आपको डेडिकेटली असाइन करके दे सकता है।
Private IP, अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरे पास मल्टीपल डेटा सेंटर्स हैं अक्रॉस द ग्लोब, तो Private आईपी का जो ये रेंज है ना, क्लास ए का, class B and class C, आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं जैसे आपने बोला कि मैंने जो मुंबई में मेरा डेटा सेंटर है उसके Private नेटवर्क में मैंने एक रेंज यूज कर रखा है ten dot zero dot zero dot zero का, क्या मैं उसको दिल्ली के डेटा सेंटर के लिए या चेन्नई के डेटा सेंटर के लिए यूज नहीं कर सकता? आप आराम से कर सकते हैं। Private में कभी भी ये नहीं होता कि एक नेटवर्क रेंज आपने एक डेटा सेंटर में या एक Private नेटवर्क में आपने यूज कर लिया तो दूसरे में आप यूज कर सकते हैं कि नहीं। You are free to use because that is in the private only. आप with in the network same जो नेटवर्क रेंज है आप दूसरे डेटा सेंटर में भी आप उसको यूज कर सकते हैं, राइट। बट PublicIP का आपसे क्या बोल रहा है, देखो यहाँ पे पॉइंट जो लिखा हुआ है ना, यूनिक ओनली इन लैन, मतलब एक लोकल एरिया नेटवर्क में दो नेटवर्क सेम नहीं हो सकते, they will conflict. But if you have the dedicate other data centers across the globe, तो वहां पे आप चाहे तो अलग-अलग लोकल एरिया नेटवर्क में आप अपना सेम Private आईपी का जो रेंज है उसको आप यूज कर सकते हैं। यूनिकली ग्लोबल का मतलब यहाँ पे ये है, जो PublicIPs हमारे होते हैं, दो वेबसाइट की अगर आप PublicIPs का टेस्टिंग करना चाहते हैं ना, तो आप ये देख पाओगे कि दोनों या मल्टीपल जितने भी वेबसाइट्स आप ओवर द इंटरनेट एक्सेस करते हैं, every single website configured on unique public IP. ये चीज आपको ध्यान रखना है। फॉर टू वेबसाइट्स और for many websites public IP can not be same, आपको ये चीज ध्यान रखना है। हर एक वेबसाइट दुनिया का एक अलग PublicIP पे चल रहा है, डिफरेंट PublicIP पे कॉन्फ़िगर्ड है। Free of charge private IP का जनरली हमें कोई एडिशनली कॉस्ट नहीं देना होता है, because we are just using the IP addresses within the domain within my network, जिसको आप इंट्रानेट बोलते हैं। बट जब PublicIPs को हम इंटरनेट पे यूज करते हैं तो इंटरनेट पे generally you have to pay service provider cost, PublicIP का आपको कुछ चार्ज देना पड़ेगा, right. Class A, B and C जो रेंज मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, सेम रेंज आपका यहाँ पे ये ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो आप इसको एज अ रेफरेंस अपने पास याद रख सकते हैं। इंटरव्यू में अगर आपसे पूछा जाए Private IP एड्रेस का जो रेंज होता है class A, class B and class C के लिए वो क्या होता है, ठीक है। एंड आप एक चीज ध्यान रखें कि आपके इस वाले रेंज को छोड़ के जितने भी IP Addresses को आप यूज करते हैं, all IP addresses are public except दो चीजों की मैं आपसे बात कर लूं, जैसे कि एक रेंज आपका होता है 127.0.0.0, this range reserve for the network loopback address, जिसको आप बोलते हैं सेल्फ एनआईसी टेस्टिंग। जब हमें करना होता है तो हमारे एनआईसी को एक लूप बैक एड्रेस असाइन होता है जिसको हम बोलते हैं 127.0.0.1, राइट। और एक आपने सुना होगा अपीपा रेंज के बारे में, जिसको हम बोलते हैं automatic private IP address assignment. एक रेंज होता है क्लास बी का, ये वाला रेंज भी हम लोग जनरली यूज नहीं करते हैं, ना ही Private आईपी में ना ही पब्लिक में। तो आप समझ लें कि Private IPAddresses का रेंज आपका ये है, इसको छोड़ के एक्सेप्ट दीज रेंजेस स्पेसिफिकली जितने भी एड्रेसेस आपके हैं in IT we have the public IP address, right. So public IP का आपको सीधा सा बता रहा है कि these are the ranges for class A, class B and class C. तो सिंपल सा है, इस पर्टिकुलर टॉपिक में मैंने आपसे बस बात किया है कि Private आईपी और पब्लिक आईपीज में क्या डिफरेंस होता है। ऐसे आईपीज जो आप विद इन नेटवर्क यूज करते हैं फॉर इंटरनल कम्युनिकेशन, यानी कि इंटरनल का सीधा सा मतलब है आपके पास मल्टीपल सर्वर्स हैं और अगर ये सर्वर इंटरनली इस सर्वर से कम्युनिकेशन करना चाहता है, इस सर्वर से कम्युनिकेशन करना चाहता है, इस सर्वर से कम्युनिकेशन करना चाहता है, so they can use the private IP addresses. But जब इन सिस्टम्स को हमें ओवर द इंटरनेट एक्सेस करना होता है, in that case we use the public IPs. तो जो ओवरऑल डिफरेंस आपका है इंट्रानेट एंड इंटरनेट कम्युनिकेशन का। इंटरनेट के लिए हमेशा हम पब्लिक आईपीज का यूज करते हैं, within domain within network we generally use the private IP addresses. ठीक है, तो आई होप आपको क्लियर होगा Private आईपी और पब्लिक आईपीज में क्या डिफरेंस होता है। Thanks for watching.